तो फ्रेंड्स, video की पहले से ही आपको पता लग गया होगा कि आज के इस video में हम एक bluetooth earphone बनाने वाले हैं और इसको बनाने के लिए मैं ये bluetooth receiver किट को ले रहा हूँ। ये आपको साठ रुपये में लोकल मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपको लोकल मार्केट में नहीं मिलता है तो आप इसको ऑनलाइन अमेजन से परचेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने यहाँ पर ये छोटा सा बॉक्स ले रहा हूँ। अगर आपके पास इस तरीके की बॉक्स नहीं है तो आप इसको बना सकते हो। तो आप इस बॉक्स के अंदर देख सकते हो, मैं ये ब्लूटूथ किट को इस प्रकार से चिपका देता हूँ डबल साइडेड टेप की मदद से। आपके पास फेविक्विक होगा तो आप उससे भी इसको चिपका सकते हो, बहुत ही आसानी से ये चिपक जाता है। तो अभी इस प्रकार से मैं यहाँ पर इसको चिपका दिया हूँ और अभी मैंने यहाँ पर वायरिंग करूँगा, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो अभी मैंने यहाँ पर एक ईयरफोन से इस प्रकार की दोनों स्पीकर को कट करके रखा हूँ, आप देख सकते हो। तो आपके पास पुराना ईयरफोन पड़ा होगा तो आप उससे भी इस तरीके की दोनों स्पीकर निकाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने ये दो स्पीकर की दो वायर को इस बॉक्स के अंदर एक होल करके इस प्रकार से निकाल दिया हूँ। और यहाँ पर ये जो दो स्पीकर की दो दो वायर होता है, चार वायर, इस चार वायर में से हमें एक स्पीकर की एक वायर और एक स्पीकर की एक वायर को इस प्रकार से सोल्डरिंग कर लेना होगा। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैं यहाँ पर दोनों स्पीकर की एक एक वायर को सोल्डरिंग कर लिया हूँ और यहाँ पर यह हमारा तीन वायर बन चुका है, अभी देख सकते हो यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पर इस ब्लूटूथ रिसीवर सर्किट में जो आर आउट लिखा हुआ है, यहाँ पर हम एक स्पीकर की एक वायर को सोल्डरिंग करेंगे और जो ऊपर की तरफ एल आउट लिखा हुआ है वहाँ पर हम और एक स्पीकर की एक वायर को सोल्डरिंग करेंगे और बीच में जो ग्राउंड लिखा हुआ है यहाँ पर हम दोनों स्पीकर की एक एक दो वायर को जो सोल्डरिंग करके एक वायर बनाए थे उसको यहाँ पर सोल्डरिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया था उस प्रकार से मैं यहाँ पर इस ब्लूटूथ रिसीवर सर्किट के साथ सोल्डरिंग कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स, bluetooth earphone बनाने के लिए यहाँ पर हमारा दोनों स्पीकर की कनेक्शन कंप्लीट हो गया है और अभी हम यहाँ पर बैटरी का कनेक्शन करेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर ये बैटरी ले रहा हूँ जो कि हमारा ख़राब मोबाइल बैटरी है और ये आपको मोबाइल रिपेयरिंग दुकान पर मिल जाएगा दस रुपये में। तो फ्रेंड्स, इस बैटरी को यहाँ पर यूज करने से इसका वज़न थोड़ा भारी हो जाएगा, लेकिन यह बैटरी हमारा बहुत ही अच्छा बैकअप देगा। आप चाहो तो यहाँ पर लिपो बैटरी को यूज़ कर सकते हो, जो छोटी-छोटी बैटरी आता है रिचार्जेबल, लेकिन वो अच्छा बैकअप नहीं देता है। ये बैटरी हमारा सबसे अच्छा बैकअप देता है, तो इसीलिए मैं इस बैटरी को यहाँ पर यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर मैं ये बैटरी को इस प्रकार से चिपका दिया हूँ इस बॉक्स की बाहर की तरफ और इस बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव वायर को इस बॉक्स के अंदर ला कर दिखा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर ये बैटरी को बॉक्स के अंदर नहीं चिपकाया हूँ क्योंकि ये बैटरी हमारा इस बॉक्स के अंदर फिक्स नहीं आता है, तो इसीलिए मैं ये बैटरी को बॉक्स की बाहर की तरफ इस प्रकार से चिपकाया हूँ, आप देख सकते हो।
तो फ्रेंड्स, ये जो रेड वायर आप लोग को दिखाई दे रहा है ये हमारा बैटरी का पॉजिटिव वायर है और ये जो छोटा सा येलो वायर आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा बैटरी का नेगेटिव वायर है। और इसको हम यहाँ पर इस Bluetooth receiver किट की जीएनडी पर लगाएंगे, जो हमारा जीएनडी लिखा हुआ है यानी कि ग्राउंड। और फ्रेंड्स, ये बैटरी की पॉजिटिव वायर को ये स्विच की एक सिरे के साथ सोल्डरिंग करेंगे और ये स्विच की दूसरी सिरे से एक वायर को सोल्डरिंग करके इस Bluetooth receiver किट की जो पॉजिटिव फाइव वोल्ट लिखा हुआ है वहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आप लोग देख सकते हो मैं ये बॉक्स की एक साइड में होल करके ये स्विच को लगा दिया हूँ और जैसे आपको बताया था सेम उसी प्रकार से यहाँ पर स्विच, बैटरी और ये Bluetooth receiver किट के कनेक्शन कर दिया हूँ। फ्रेंड्स, आपको पता होगा यहाँ पर स्विच लगाने का फ़ायदा ये है कि हम जब चाहे इस ब्लूटूथ earphone को चालू कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर ये Bluetooth earphone की स्पीकर, स्विच और बैटरी का कनेक्शन कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स, ये Bluetooth earphone की बैटरी को चार्ज करने के लिए सिर्फ चार्जिंग का कनेक्शन बचा हुआ है और इसके लिए मैं यहाँ पर ये माइक्रो यूएसबी पोर्ट ले रहा हूँ, जो कि आपको पाँच रुपये में मिल जाता है लोकल मार्केट में। और यहाँ पर ये माइक्रो यूएसबी पोर्ट को मैं इस बॉक्स के अंदर एक होल किया हूँ और उसके अंदर इस पोर्ट को लगा देता हूँ इस प्रकार से, आप लोग देख सकते हो। तो ये चार्जिंग पोर्ट को इस प्रकार से लगाने के बाद यहाँ पर मैं इसको फेविक्विक से चिपका देता हूँ। और अभी मैंने यहाँ पर ये थ्री एम एम के एलईडी ले रहा हूँ और इस एलईडी का पॉजिटिव पर ये वन किलो ओम के रजिस्टर को सोल्डरिंग कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स, ये बॉक्स के अंदर एक होल करके ये एलईडी को मैंने फेविक्विक के दौरान चिपका लिया हूँ और ये एलईडी के पॉजिटिव के साथ जो वन के की रजिस्टर को सोल्डरिंग किया था वहाँ पर मैंने ये चार्जिंग पोर्ट की पॉजिटिव को सोल्डरिंग कर दिया हूँ, आप देख सकते हो। और ये चार्जिंग पोर्ट की नेगेटिव को मैंने एलईडी की नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर दिया हूँ। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर कनेक्शन कर देना है और यहाँ पर आपको एक डायोड लेना है one N four double zero seven का। और ये डायोड की जो ब्लैक वाली लाइन है इसको हमें यहाँ पर ये रजिस्टर के साथ सोल्डरिंग करना है, जो हमारा एलईडी की पॉजिटिव की साइड में है। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने यहाँ पर एक रेड कलर की वायर को ले रहा हूँ और इस वायर को मैंने ये डायोड की जो सिल्वर वाली पट्टी है वहाँ पर सोल्डरिंग कर देता हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक ब्लैक कलर की वायर को ले रहा हूँ और इस वायर को मैंने ये एलईडी की नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर देता हूँ, जो हमारा इस चार्जिंग पोर्ट की नेगेटिव के साथ डायरेक्ट सोल्डरिंग हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये जो ब्लैक कलर की वायर मैंने सोल्डरिंग किया है ये हमारा चार्जिंग की नेगेटिव है और ये जो रेड कलर की वायर मैंने डायोड के साथ सोल्डरिंग किया है ये हमारा चार्जिंग की पॉजिटिव है। तो ये रेड कलर की वायर को मैं ये बैटरी का पॉजिटिव के साथ सोल्डरिंग कर देता हूँ और ये ब्लैक कलर की वायर को मैं ये बैटरी का नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर दिया हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। इस प्रकार से मैं यहाँ पर सारे कनेक्शन कंप्लीट कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा ये Bluetooth earphone कंप्लीट हो गया है और इसको टेस्टिंग करने से पहले मैं चार्ज करके दिखा देता हूँ। तो अभी मैंने चार्जर की पिन को इस चार्जिंग पोर्ट के अंदर लगा देता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हो हमारा ये साइड में रेड कलर की एलईडी ग्लो कर रहा है, इसका मतलब हमारा ये बैटरी चार्ज हो रहा है। तो अभी मैंने यहाँ पर चार्जिंग पिन को हटा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ये Bluetooth earphone को टेस्टिंग करने के लिए इसका स्विच को ऑन कर लेता हूँ ताकि हमारा Bluetooth earphone चालू हो जाए।
तो अभी मैंने यहाँ पर ये मोबाइल ले रहा हूँ और इस मोबाइल में जो ब्लूटूथ है उसको ऑन कर लेता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हो हमारा ब्लूटूथ डिवाइस रिफ्रेश हो रहा है और हमारा ब्लूटूथ डिवाइस चेक कर रहा है मोबाइल। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा ये जो ब्लूटूथ earphone है उसका जो सीरियल नंबर है वो यहाँ पर आ गया और अभी मैंने इसको पेयर कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा ये ब्लूटूथ earphone हमारा इस मोबाइल के साथ पेयर हो गया है। इसका मतलब ये ब्लूटूथ earphone हमारा इस मोबाइल के साथ जुड़ चुका है। और अभी मैंने यहाँ पर एक सॉन्ग प्ले करके आपको सुना देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये ब्लूटूथ earphone आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। अगर आपने हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसके ऊपर प्रेस करके ऑल पे दबाइए ताकि हमारा ऐसे ही नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए मैं रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।